अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी जो कि इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। मेथी मटर मलाई की रेसिपी, ये शाही रेसिपी है, आप लोग इंशाल्लाह इसको बहुत पसंद करने वाले हैं। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और एक प्यारा सा कॉमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो जल्दी से रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे जिसमें हम लोग एक चम्मच के करीब बटर ऐड करेंगे। आप लोग इसमें देसी घी भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम लोग शामिल करेंगे मेथी। दो कप के करीब मैंने मेथी ली है, जिसे अच्छे से मैंने वॉश करके बारीक कट कर लिया हुआ है। तो बस तीन से चार मिनट इसे अच्छे से कुक करेंगे। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे तकरीबन क्वार्टर टी स्पून के करीब नमक। तकरीबन मेथी को हम लोग पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम लोग एक कप के करीब मटर ऐड करेंगे। मटरों को मैंने हाफ़ बॉईल कर लिया हुआ है। तो बस वो ऐड करके तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से इसे भून लेंगे। अब इसमें हाफ़ कप के करीब हम लोग पानी ऐड करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि हमारे मटर अच्छे से गल जाएँ। तो 10 से 15 मिनट हमारे हो चुके हुए हैं। तो ये देखें अच्छे से ही कुक हो चुके हुए हैं। अब इसे एक साइड पे करेंगे और एक पैन और लेंगे जिसमें हम लोग दो चम्मच के करीब ऑयल ऐड करेंगे। एक प्याज लिया है जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया हुआ है, बड़ी साइज़ की प्याज है। पाँच से छः हम लोगों ने जवे लिए हैं लहसुन के और तीन से चार हरी मिर्चें लिए हैं। तो बस इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक करेंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छे से दूर हो सके। खड़े मसाले ऐड कर लेंगे जिसमें हम लोगों ने हाफ़ टेबल स्पून शाही ज़ीरा लिया, चार से पाँच लौंग लिए, दो हम लोगों ने छोटी इलायची ली है, दो दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और दस से बारह काली मिर्चें लिए हैं, वो ऐड कर लेंगे इसमें। एक बड़े साइज़ का हम लोगों ने टमाटर लिया है जिसे हम लोगों ने रफली चॉप कर लिया है, वो भी ऐड कर लेंगे। काजू लेंगे तकरीबन दस से बारह और हम लोगों ने बादाम लिए हैं दस से बारह। इन दोनों में से आप लोग कोई एक चीज़ ले सकते हैं, यही हमारे खाने को शाही खाना बनाएंगे। तो बस दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक करेंगे। साथ ही इसमें हम लोग क्वार्टर टी स्पून के करीब नमक ऐड करेंगे। नमक हम लोगों ने पहले भी ऐड किया था और अब भी ऐड करेंगे। तकरीबन एक से दो मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से कुक किया। अब इसमें हम लोग हाफ़ कप के करीब पानी ऐड करेंगे और लो फ्लेम पे इसे लिड लगा के तकरीबन पाँच मिनट के लिए पकने देंगे ताकि अच्छे से हमारी सब्जियां गल जाएं। तो पाँच मिनट हमारे हो चुके हुए हैं। अब इसे हम लोग ठंडा कर लेंगे और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे।
तो ये देखें, बहुत अच्छे से हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया हुआ है। एक पैन लेंगे जिसमें हम लोग दो चम्मच के करीब ऑयल ऐड करेंगे, खड़े मसाले ऐड करेंगे, बे लीव्स, बादियान का एक हम लोगों ने फूल लिया और पाँच से सात हम लोगों ने काली मिर्च के दाने लिए तो वो ऐड कर लेंगे और एक मिनट के लिए इसे सौते करेंगे और जो हम लोगों ने पेस्ट तैयार किया था वो ऐड कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए अच्छे से इसे कुक कर लेंगे। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर हाफ़ टेबल स्पून, हल्दी शामिल करेंगे हाफ़ टेबल स्पून और धनिया पाउडर शामिल करेंगे हाफ़ टेबल स्पून। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। सॉल्ट ऐड करेंगे तकरीबन क्वार्टर टी स्पून के करीब। टोटल हम लोगों ने सॉल्ट इसमें ऐड किया है वन टेबल स्पून। अब इसमें हम लोग शामिल करेंगे मेथी और मटर जो हम लोगों ने पहले ही से ही तैयार करके रखा हुआ है। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक करेंगे। तकरीबन हाफ़ कप के करीब हम लोग इसमें पानी शामिल करेंगे। आप लोग देख लीजिएगा कि इतनी आपने गाढ़ी ग्रेवी रखनी है इसकी। तो बस इसे लिड लगा के तकरीबन पाँच मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे लो फ्लेम पर, ताकि मटर जो हमारे हाफ़ डन है वो फुल डन हो जाएं। हाफ़ टेबल स्पून इसमें हम लोग गरम मसाला ऐड करेंगे और तकरीबन फोर टेबल स्पून के करीब फ्रेश क्रीम लिए हम लोगों ने, वो ऐड कर लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए मज़ीद इसे कुक करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार हमारी शाही मेथी मटर मलाई तैयार है। आप लोग इसको सहरी के टाइम ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी। अगर आप लोगों को मेरा चैनल अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूला करें, ताकि जो नई वीडियो आने वाली हैं सबसे पहले आप तक पहुँचें। तो इंशाअल्लाह अगली रेसिपी तक मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफिज़।